स्वागत है आज महाराष्ट के पूर मुख्य मंत्री और विपक्ष के नेता देवेंदर फर्णेविज जी ने गोशना की थी कि दिवाली के बाद पठाके फोड़ेंगे हमें लगता है कि पठाके भीग गए और आवाज नहीं कर पाए एक माहोल खड़ा किया गया कि नवाम मलिक के बंबलास्ट के आरोपियों से संबन्ध है मैं देवेंदर जी आप 1999 में इस शहर में शायद पहली बारा है विदाइक बन की और 62 साल के जीवन में इस शहर में आप से पहले दिवंगत मुंडे साहब भी नेता थे जो दावूद से लोगों को जोड़ते रहे हम जब मंतरी थे उस वक भी दावूद को लेकर मुंडे साहब के बहुत सारे भाशन विदान सवा में होते रहे पेकिन इस 62 साल के जीवन में या लोग प्रतिनिदी बनने के 26 साला जीवन में इस तरह के आरोक कभी पे हम पर कोई लगा नहीं पाया आज एक जगा को लेकर आपने कुछ कागजाद लोगों के सामने रखे कि देड़ लाग फुट जमीन एक कवडी मौल माफिया के जरिये हमने खरी दी हमें लगता है आपके जो मुखबिर है आपके जानकारी देने वाले हमें लगता है वो कच्छे खिलाडी है आप कहते तो मही सारा कागजाद आपको दे देता और भी कागजाद आपको उपलब्त करा देता लेकिन आपने अंडर वर्ल्ड का खेल सुरू किया है आज तो सारी चीज़े मैं बोलूंगा नहीं लेकिन कल सुबे 10 बजे देवेंद्र जी का अंडर वर्ल्ड का क्या खेल है इस महाराष्ट में और देवेंद्र जी ने मुख्य मंत्री रहते हुए किस तरह से अंडर वर्ल्ड की जरिये फूरे शहर को हॉस्टेज बना रखाता कल सुवे 10 बजे उसकी जनकारी देंगे लेकिन आरोप लगाया गया कि हमने देड़ लाग फूट जमीन खरीद ली कवडी मोल में देवेंद्र जी ने कहा कि जाली किराएदार उसमें बनाए गए आप सभी जाकर देख लें वो देड़ लाग फूट जमीन पर एक मदिनतुल आमान नाम की कॉपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है जो 1984 में वहां इमारत बनी गोव वाला कंपाउंड के नाम से जानी जाती है जिसमें मुनीरा पटेल ने रसी वाला को डेवलेप्मेंट राइट देके वहां पर एक सो चालिस से देड़ सो मकान बनाकर आम लोगों को बेचे आज भी वो सोसाइटी महां पर आए उसके पीछे जो जमीन है उस पर बड़े पैमाने पर जुग्गी जुपडी है और हमारा एक गोडाउन वहां पर है जिसकी सॉलिडस इन्वेस्मेंट कंपनी की वो लीस पर जो मुनीरा है उनसे वो लीस पर थी तीस साल पहले से और आगे हमारी उसी प्रॉपर्टी में चार दुकाने थी आप कह रहे हो के फेक टेनेंसी क्रियेट की गई बहुत सारे पत्रकार होंगे जब 1996 में सीवसेना भरती जन्ता पार्टी की सरकार थी और हमें लगता है शायद 9 नमबर कही वो दिन था और महराश में एक चाउकाने वाला नतीज़ा आया था जब नमाब मलेक सीवसेना भरती जन्ता पार्टी की सरकार में पहली बार उपचुनाव जीता था और उस चुनाव का कार्याले उसी गोव वाली बिल्डिंग में था और जश्न भी वही मनाए गया था 96 के आप जाकर मेरे कार्याले के चुनाव के डॉक्यूमेंट निकाल लेंगे तो वहीं से हमने चुनाव लड़ा था हम किरायदार वहाँ पे थे जो मुनीरा फ़लंबर है उन्होंने वहाँ पे जोपड़ पट्टी थी मदीनतुल आमान नाम की सोसाइटी थी और उन्होंने हमसे संपर किया कि हम आपके पास जो गोडाउन है उसकी उनर्शिप हम या पूरी उनर्शिप देना चाहते हैं हमने उनसे ओनर्शिप ली उनका जो पावर अटॉर्णी था सलीम पटेल उससे हमने रजिस्ट्री की वो सारे कागजाद उपलब्द हैं किरायदार किनाते उससे में जो स्टैम डूटी थी जो कीमत थी हमने आदा की वो सरकारी दस्तावेज में उपलब्द हैं हमने मालकिन से ली अगर वो किसी को कहती है कि ये मेरा पावर पटोर नहीं है उससे आप पूरा आपका जो भी वैवार है वो पूरा कर लो तो हमने वो पूरा करने का काम किया सरदार वली खान का उल्ले करने का काम किया सायद देवेंदर जी को उनके मुखबिर बता नहीं पाए कि उसी गोवाला कंपाउंड में सरदार वली खान का आज भी गर है पिछले सत्तर सालों से उसी गोवाला कमपाउंड में सर्दार वली खान के जो पिता जी थे वो गोवाला परिवार के एक वाच्मेन की तरह वहाँ पर काम करते थे और जब हमने संपत्ति गोवाला परिवार से ली तो तीन सो मिटर पे सर्दार वली खान ने अपना नाम चड़ा लिया था जब प्रोपर्ट्डी को हम रेजिस्टर करने गए ये बाते सामने आई और हमने तीन सो मिटर का पैसा दे कर उन्होंने जो अपना राइट क्रियेट किया था वो उनसे सरंडर करने का काम किया आज भी वो हमारे घर के पीछे ही दो प्रोपर्ट्डी पीछे वो सारी जगा है जो गोडाउन है वो भी हमारे वहाँ पर है जो आगे इमारत है उसमें भी जो चार दुकाने उस समय हमारी थी वो भी है आज महाँ पर किराय पर लगाई हुई है प्रोपर्टी ली तो आगे जो गोवाला बिल्डिंग है जिसमें चार दुकाने, आठ दुकाने नीचे, आठ घर उपर ये सारी संपत्ती उस समय हमारी हुई उसमें से बाद में एक बियर बार था मुसलमान होने के नाते, समाज का दबा होने लगा कि आपके संपत्ती में बियर बार है, वो बियर बार को भी ज़्यादा पैसा दे के हमने सरेंडर करवाने का काम किया और किसी भी तरह से कोई अंडरवल्ड के दबाओं में या किसी बम ब्लास के आरूपी से ये पपर्टी हमने करी दी नहीं ये पूरी तरह से हम किरायदार थे, जो जगा की मालकिन थी वो चाह रही थी कि आप ये मालकी हक लेलो और हमने उनसे लिया जो खान फैमिली थी पठान फैमिली जो वहां के वाच्मेन थे उन्होंने अपना साधवारा पे नाम चड़वा लिया था उसे शरंडर करने के लिए उन्हें पैसा देने का काम किया और ये सच्चाई को देवेंदर जी ने राई का परवत बनाने की कोशिस की जो वेक्ति 62 साला जीवन में इस शहर में कभी भी आरोप नहीं लग पाया कि किसी अंडर वर्ल्ड से नवाब मलिक के कनेक्शन रहे हैं रिष्टे रहे हैं आप कह रहे हैं कि आप जो भी एजेंसी है उसके सामने जाएंगी जाएए हम तयार है हमें लगता है कि जूट का अडंबर खड़ा कर देने से किसी की प्रतिमा मलिन हो जाएगी तो हमें लगता है देवेंदर जी आपकी गलत फहमी है जो कुछ है सारे दस्तावेज रजिस्ट्री आफिस में है कम्पनी का जो भी डिपार्टमेंट है वहाँ पे सारे कागजात हैं जो पैसे का लेन देन हुआ उसकी स्टेम डूटी हमने भरी है यह कह देना कि बीस रूपया फुट में लिया हमें लगता है जूट बोलो तो ज़रा ढंग से बोलो हमें लगता है जूट बोलकर नवाब मली जो पिछले साथ साल से आपसे लड़ रहा था पहली बार आपने इस तरह का अरूप लगाया सरासर बेबुनियाद है नवाब मली के किसी अंडर वर्ल के लोगों से रिष्टे रहे नवाब मली ने कभी बंबलास के लोगों से कोई संपत्ति खरी दी हाँ वाच्मेन ने अपना नाम उस पे चढ़ा लिया था उस वाच्मेन से नाम निकालने के लिए उन्हें पैसे देने के काम क्या यह सच्चा ही है जहां तक सवाल है देवेंद्र जी आपने अंडर वल्ड का खिल सुरू किया है तो आपको आज मैं कह रहा हूँ कि सुबह दस बजे आप कह रहे थे कि बम फोड़ देंगे यह बम नहीं है आपने आडंबर खड़ा किया लेकिन नमाब मलिक कल सुबह अंडर वल्ड का हाइड्रोजन बम मुंबई में गिराएगा और देश को बताएगा कि देवेंद्र फड़नेविस किस तरह से अंडर वल्ड के जरिये पूरे शहर को हौस्टेज बनाए हुए थे किस तरह से एक अंडर वल्ड का सरगना जो विदेश में बैट कर इस शहर से उगाही करता था वो सरगना किस की लिए काम करता था वो अधिकारी किसका खास था और मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि आज जो मैंने का है वो बारी सारी बाते सामने है लेकिन कल सुबेद 10 बजे तक का इंतिजार कीजिए बम तो फुटा नहीं लेकिन हाइड्रोजन बम कल सुबेद 10 बजे गिरे सार तैने आशा समईत है कि शरत पावर हन्या कड़े आमने ताकर दाखवा रार की तैने चे मंद्रि कसे ओ दाखवा मी कुटले ही गैर परकारे कुना सा वर दभाव निर्मान करून कुटली ही संपत्ति गेतलेली नाही कुटला ही अंडर वर्ल चा मांसा गडून कुटला ही संपत्ती कवडी मोल घेतलेली नाही भाडे करू अस्ताना मालकी हग साथी जे पैसे त्या मालकीन नी मांगीतले त्ये पैसे अमी दिले वाच्मेन नी स्वतासा नाव सडून गेतला होता त्या वाच्मेनला नाव काणने साटी आमी पैशे दिलेले आहे याच्यात माजा कुटला ही अंडर्वल्डची कुटला ही सबंद रहलेला नाही मी कौडी मोल जमीन कुटे ही गेतलेली नाही या उलट या मुंबई शहर मदे देवेंदर जी चे जवडची लोका फ्लोट हडब करने चे धन्दे कुटला अधिकारे चा माध्यमत उन करत होते आनि कुटला अंतर राष्ट्रे डौन जो विदेशात उन भारतत आला होता तो कुणा साथी काम करत होता या ची माहिती उद्या सकाड़ी दा वास्ता देव सर्दार वली खान या चे वड़िल जी प्रपर्टी गोवाले ची ये तैचे वाच्मेन होते भाड़ वस्वुल करने चा ते काम करत होते त्यांचा मुडे ते जे माली गहती तरस जाले होते त्या सर्दार नी साथ वरे वर स्वताचा नाव चड़ून गेतला वरत तीन से मेटर वर जवा मलकीन नी हमाला विकल ते वा तैसा नाव रिफ्लेक्स जाले मुडे त्यानला आमी पैशे दिलेले सत्य परसुती है अनि सलीम पटेल या गोवा अले चे पावर अब अटवर नी होते आनि जा मालक नी पावर अटवर नी यांचा करून वेवार करून गया तैनी सांगीतला मुडे के सगड़े वेवार बंजे भाड़े करूँ अस्ताना मालकी हद जहने सा काम हमी खे लेले सर एक सवाल ये है दोजार पास में ऐसा आरोप ये है कि दोजार पास में जब 20 लाफ रुपे का फ्लैट आता है तीस लाफ रुपे में इतनी सारी जमीन कैसे आपने लिए ये गावर घुपड पट्टी है आप जाके देख ले वहाँ पे 140 फ्लैड बने हुए है आप जाके देख ले वो मदिनेतुल आमान जो सोसाइटी है वो दीम कन्वेंस का मुकदमा डीडियार के कारेले में चला उन्हें हम काराउट करके हमारी जो गोडाउन है उसका रस्ता छोड़के उन्हें हम मालकी हक पे देने के लिए तैयार थे मदिनुतुल आमान के जो सोसाइटी के लोग है वो जो गोड़ाउन हमारा है हमारी मालकी का है हमारा किराय का पहले था या जो आगे हमारी दुकाने है वो सब हमारी संपत्ति है इस तरह का उन्होंने विवात किया उसका भी ओर्डर DDR के कार्यले से 2019 में ही हो गया है ये जमीन तीन लाग फुट नहीं इस जमीन पे अल्रेडी 140 मकान बने हुए है इस जमीन के अधिकान सिस्थे पे जुग्गी जोबडी में लोग रहते हैं उसमें जो गोड़ाउन का पोर्षन है या आगे की एक छोटी सी 8 दुकान 8 मकान की इमारत है उतनी ही अभी चीजे है उसमें भी 6 दुकाने हमारे पास हैं जो पहले से 4 दुकाने थी बाद में एक शराब कहना अमने खाली कराके लिया उसके बाद 2 किरायदार जो पहले मजले में रहते थे उन्होंने भी tenancy surrender की वो भी हम लोगों ने ली है और पूरे ट्रांस्पेरंट तरीके से जो भी चीजे हमने की तेकिन देवेंद्र जी कोई भी नेता आप सिधे बंबलास दाउद इस तरह से नाम जोड़के अब मेरी प्रतिमा मलीन करने का खाम कर रहे हैं आपने कल भी पहले प्रेस कॉंफरेंस में आपने कहा था कि नामा मलीक के दामात के घर से कांजा वरामत हुआ मेरी बिटिया आपको कल नोटिस भेज रही है आरोप लगा के आप माफी नहीं मांगते उम्मीद करते हैं इस लड़ाई में आप माफी नहीं मांगेगे लड़ाई जारी रखें पहिना वाइन चीज जात्या वर्चियो भंजे